हेलो बच्चों, आज हम आपको पाठ एक अभ्यास के बारे में बताएंगे। शब्द परिचय जो हमने पढ़ाया था पिछले वीडियो में, उसका आप आज एक्सरसाइज करेंगे। तो यहाँ दिया है पहला कि उच्चारणम कुरुत, यानी उच्चारण करिए। लिखा है उच्चारणम कुरुत मतलब उच्चारण करिए, आपको प्रोनाउंसिएशन केवल करना है। तो आइए उच्चारण करते हैं। बोलिए छात्रः, छात्रः, गजः, घटः, शिक्षकः, मकरः, दीपकः, मयूरः, विडालः, अश्वः, शुकः, मूषकः, चंद्रः, बालकः, चालकः, गायकः। यहाँ जो दो विसर्ग लगे हैं उसको हम ह का प्रोनाउंसिएशन करेंगे, यानी जो डॉट लगे हैं उसको हम ह का उच्चारण के साथ बोलेंगे, जैसे गायकः, चंद्रः। ये हमारे उच्चारण हैं, केवल आपको यहाँ पे प्रोनाउंसिएशन करना है, इसमें कुछ आपको करना नहीं है। यानी चित्र को देख करके उनके शब्दों को बोलना है, इसमें भी आपको केवल उच्चारण करना है। तो मेरे साथ करिए कृषकः, वृषभः, भल्लुकः, मण्डूकः, कपोतः, पर्यङ्कः, दूरभाषः, काकः, शौचिकः। ये केवल हमें यहाँ पे उच्चारण करना है। प्रश्न नंबर दो में दिया है वर्ण संयोजनम पदम लिखत, यानी वर्ण को जोड़ करके पद को लिखना है। पद मतलब शब्द बनाना है आपको। तो लिखा है पहले में दिया है च प्लस अ, श अ क प्लस अह, यानी इसको मिलाकर बना गया चषकः। ऐसे आपको दूसरा बनाना है स प्लस औ, च प्लस ई प्लस क प्लस अह, तो लिखेंगे हम शौचिकः। यहाँ पे हमें लिखना होगा शौचिकः। तीसरा है श प्लस उ प्लस न प्लस अ प्लस क प्लस ओ, यानी शूनकौ। यहाँ पे मेरा बनेगा शूनकौ। फिर लिखा है ध प्लस आ प्लस व प्लस अ प्लस त प्लस अह, यानी धावतः। धावतः का अर्थ होता है दौड़ना। व रि द ध आ, यानी वृद्धा। वृद्धा मतलब बूढ़े, वृद्धा का अर्थ होता है जो बूढ़े लोग होते हैं, वृद्धा। फिर है ग आ य अ न त ई, जो न और त है, ग है, ये सब हमारे क्या है, व्यंजन है, तो इसलिए व्यंजन के नीचे हमने हलंत लगा है। और जो स्वर है, स्वर में कभी भी बच्चों हलंत नहीं लगता है, क्योंकि स्वर जो होता है वो स्वतंत्र होता है, व्यंजन क्या होता है, स्वर के ऊपर आधारित होता है। तो यहाँ बनेगा हमारा गायंती। गायंती का अर्थ होता है गा रहे हैं।
पदानां वर्णानां वर्ण विच्छेदम प्रदर्शयति, यानी जो पद दिए गए हैं, जो शब्द दिए गए हैं, उसको आपको वर्ण विच्छेद करना है। तो स प्लस सिव्यति लिखा है तो सिव्यति को हम वर्ण विच्छेद करके वर्णों को अलग करेंगे तो लिखेंगे हम स प्लस स में हलंत रहेगा, बड़ी ई प्लस आधा व प्लस य प्लस त प्लस छोटी ई छोटी ई यानी सिव्यति। ऐसे आप आगे बनाएँगे वर्णः, कुकुरौ, मयूरः, बालकः। ये आपको वर्ण विच्छेद यहाँ दिया गया है, इसको अपने पुस्तक में स्वयं करेंगे। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं उदाहरणम दृष्ट्वा रिक्त स्थानानि पूरयति, यानी उदाहरण को देख करके रिक्त स्थान को पूरा करना है। तो चषकः चषकौ चषकः, ऐसे हो जाएगा आपका वलिवर्दः वलिवर्दौ वलिवर्दः, शुनकः शुनकौ शुनकः, मृगः मृगौ मृगः, शौचिकः शौचिकौ शौचिकः, मयूरः मयूरौ मयूरः। ये आपको दिया गया है, इसको आप
चित्र को देख करके संस्कृत शब्दों को लिखना है। तो गजः, काकः, चंद्रः, ऐसे नीचे है तालः, भल्लुकः, विडालः। अब लिखा है बालकम, बालकः किम करोति, यानी चित्र को देख करके उसको उत्तर लिखना है। बालकः किम करोति, बताइए बच्चों, बालकः पठति। अश्वः किम कुरुतः, अश्व मतलब घोड़े क्या कर रहे हैं, तो अश्वौ धावतः, घोड़े क्या कर रहे हैं, दौड़ रहे हैं। कुक्कुरः किम कुर्वन्ति, कुक्कुरः उच्चैः बुक्कन्ति। छात्रो किम कुरुतः, छात्रो गायतः। कृषकः किम करोति, कृषकः, आप बताइए किसान क्या कर रहा है, तो कृषकः क्षेत्रं कर्षति। गजौ किम कुरुतः, गजौ चल चलतः। अब यहाँ पद गजाः चलन्ति, गजाः चलन्ति, सिंहौ गर्जतः, गायकः गायति, बालकौ पठतः, मयूरः नृत्यति। यहाँ से आप इसको मिलान कर लेंगे। आगे बढ़ते हैं। लिखा है कि जो मंजूषा है यानी जो हेल्प बॉक्स दिया गया है, इसमें से सही रिक्त स्थान की पूर्ति आपको चुनना है। तो मयूरः, मयूरा क्या करते हैं, नृत्यंती, यहाँ नृत्यंती भराएगा। गजहु, गजहु क्या करते हैं, चलतः, यहाँ पे चलतः हो जाएगा। वृक्षः, वृक्ष क्या करते हैं, हमें फल देते हैं, तो फलंती। सिंहौ, सिंह क्या करते हैं, सिंह क्या करते हैं, गर्जतः। बानरः, बानरः क्या करते हैं, बताइए बच्चों, बानर क्या करते हैं, खादति।
अश्वः धावती, ऐसे आप रिक्त स्थान में भर लेंगे अपने। आइए आगे बढ़ें हम। अश्वः धावती, यहाँ पे हम ते लिखेंगे। छात्रों पठतः, छा, दो छात्र हैं तो हम लिखेंगे यहाँ पे तौ। क्या लिखेंगे बच्चों? यहाँ पे हम तौ लिखेंगे। फिर है वानरः, ढेर सारे वानर हैं, ढेर सारे बंदर है, बहुवचन की संख्या है तो हम यहाँ ते लिखेंगे। गायकः, एक गायक है तो हम लिखेंगे सह। मयूरः, मयूरः बहुत सारे मोर हैं तो हम यहाँ लिखेंगे तौ, ते, क्षमा करिए यहाँ पे लिखेंगे ते। ऐसे ही आप अपने पुस्तक में भर लेंगे। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। लिखा है ध्यातव्यम, ध्यान से इसको पढ़ना है, आप खुद पढ़ेंगे। इसमें लिखा है संस्कृत में तीन लिंग होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। संस्कृत त्रय पुरुष संस्कृत में तीन पुरुष होते हैं, प्रथम पुरुष, मध्यम पुरुष और उत्तम पुरुष। संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। बच्चों ये चैप्टर आपका अभ्यास पूरा हो गया, आप अपने पुस्तक में अवश्य कर लें। ओके बच्चों, बाय बच्चों, सब्सक्राइब my channel.